आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे सर्पगंधा की। Rauvolfia_serpentina apocynaceae फैमिली का प्लांट है। कई प्रकार से हम लोग इसको अपने दैनिक जीवन में अच्छे स्वास्थ्य के लिए उपयोग में ला सकते हैं और कई प्रकार के lifestyle disorders के मैनेजमेंट में भी इसकी अहम भूमिका होती है। सबसे पहले बात करूँ मैं hypertension की। ब्लड प्रेशर की समस्याएं आजकल दैनिक समस्याएं बन चुकी हैं मित्रों, और hypertension के कॉन्सिक्वेंसेस भी काफ़ी डेंजरस होते हैं। hypertension की समस्या के निराकरण के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसकी जड़ का क्वाथ बनाकर सेवन कर सकते हैं। जड़ का क्वाथ बनाने के लिए आप क्या करेंगे कि इसकी जड़ को आप हार्वेस्ट कर लीजिए। जड़ को हार्वेस्ट करने के बाद आप दो से तीन ग्राम जड़ गर्म पानी के साथ आप सेवन करते हैं तो hypertension की समस्या का निराकरण करता है। hypertension की समस्या को दूर करते हुए इसके साथ साथ ये बढ़ते हुए ब्लड ग्लूकोज के लेवल को भी रेगुलेट करने का कार्य करता है। इसकी जड़ के अंदर स्नेक के पॉइजन को भी न्यूट्रलाइज करने की क्षमता होती है, इसीलिए इसको जो इसकी जड़ होती है वो स्नेक की तरह दिखती है और indian स्नेक रूट भी इसको कहते हैं और ब्लड के अंदर टॉक्सिन्स को न्यूट्रलाइज करने का कार्य करता है। मित्रों, इसकी जो जड़ होती है उसका सेवन अगर आप दूध के साथ करते हैं तो hysteria की समस्या को ठीक करता है। दो से तीन ग्राम जड़ का पाउडर दूध के साथ लेने से hysteria की समस्या ठीक हो जाती है। साथ ही साथ Anxiety की समस्या, नींद ना आने की समस्या भी ठीक हो जाती है। रेमिटेंट fever जो इम्यूनिटी के कम हो जाने के कारण होता है उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। कई प्रकार के एल्कलॉइडल कंपाउंड इसके अंदर पाए जाते हैं, मुख्यतः रेजरपिन पाया जाता है जो कि hypertension के कंट्रोल करने में विशेष भूमिका होती है। इसकी लीव्स का पेस्ट आप कई प्रकार के फंगल disorders को ठीक करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके फूल का infusion आप अगर सेवन करते हैं तो लीवर को डिटॉक्सीफाई करने का कार्य करता है। फूल का infusion पीने के लिए आप क्या कर सकते हैं, पाँच ग्राम इसके फूल लेकर सौ मिलीलीटर तेज़ गर्म पानी में डाल दीजिए। ठंडा होने के बाद छान कर इसको पीना है। ब्लड प्रेशर की समस्या, ब्लड को प्यूरिफिकेशन करते हुए, लीवर को डिटॉक्सीफाई करते हुए इम्यूनिटी बढ़ाने का कार्य करता है। साथ साथ एंटी एजिंग एक्टिविटी भी इसके infusion की होती है। इसका infusion कई प्रकार के autoimmune_disorders में भी काफ़ी अच्छा कार्य करता है। फ्री रेडिकल्स के स्केवेंजिंग एक्टिविटी उसके अंदर होती है और आजकल इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो जाने के कारण बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स का अकोमुलेट हो जाना और उन टॉक्सिन्स से बाद में वाइटल ऑर्गन्स पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को भी ठीक करने का ये कार्य करता है। मैं कहूँ ये एक प्लांट है लेकिन कई प्रकार के रोगों की एक औषधि है और effective प्लांट है। आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथी में, सिद्धा सिस्टम में और मॉडर्न medicine भी इसके एक्सट्रैक्ट से तैयार की जाती हैं। आप इसको अपने गमलों में लगा सकते हैं। बीज के माध्यम से भी हो जाता है, कटिंग के माध्यम से भी हो जाता है। indian स्नेक रूट कहते हैं। Hypertension, diabetes, blood disorders, autoimmune disorders, anxiety, neuromuscular problems, कई प्रकार से उन सब में अच्छा कार्य करता है। मित्रों, गमले में बीज के माध्यम से, कटिंग के माध्यम से आप इसको लगा सकते हैं। देखने में बहुत सुंदर इसके फूल होते हैं। आपके घर की सुंदरता बढ़ाने के साथ साथ उत्तम स्वास्थ्य को देने का कार्य करता है। मित्रों, एक आपसे निवेदन भी होगा कि आप अगर ब्लड प्रेशर के लिए दवाई खा रहे हैं और साथ साथ इसका भी अगर सेवन करना चाहते हैं तो एकदम अपना ब्लड प्रेशर की दवाई आप ना छोड़िए और ज़्यादा मात्रा से इसको स्टार्ट नहीं करना है। धीरे धीरे आपको इसकी मात्रा बढ़ानी है और ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन ग्राम तक लेके जानी है। साथ साथ ये भी ध्यान रखें कि कहीं आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा कम ना हो जाए और फिर धीरे धीरे करके आपको अपने मॉडर्न medicine जो आप लेते हैं उसको धीरे धीरे आपको छोड़ना है, एक साथ आपको नहीं छोड़ना है। और जब ये दो से तीन ग्राम लेते हुए आपकी बॉडी अडप्ट हो जाती है तब आप अपने डोज को कम करते जाइए। आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करते हुए hysteria की समस्या अगर है तो उसको भी ठीक कर देता है, मानसिक तनाव को दूर करता है, lifestyle से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने का कार्य करता है। लीवर, ब्रेन और लंग्स तीनों के शोधन में बहुत अच्छा कार्य करता है। काफ़ी सेफ़ है, effective है। और ध्यान ये रखना है कि इसका बीज का आपको डायरेक्ट सेवन नहीं करना है। बीज के अंदर ज़्यादा मात्रा में alkaloids पाए जाते हैं जो कि अगर आप सेवन करते हैं तो ये न्यूरोटॉक्सिक हो सकता है। इसका बीज पैरालिसिस कॉज कर सकता है। हाई कंटेंट ऑफ alkaloids इसके अंदर पाए जाते हैं। सेफ्टी का विशेष ध्यान रखिए। जानकारी अच्छी लगे तो अवश्य शेयर करें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके उत्तम स्वास्थ्य की मंगल कामनाओं हेतु कल फिर मिलेंगे सुबह साढ़े छः बजे एक नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।